आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स थोड़ा कीमती समय निकालकर जरूर पढ़ें। नंबर 1, 1 चम्मच पुदीने के रस में 2 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम लेने से निकला हुआ पेट अंदर हो जाता है तथा हमको मोटापे से राहत मिलती है। नंबर 2, गठिया के मरीजों के लिए आलू का ज़्यादा सेवन नुकसानदायक होता है। नंबर 3, मूली सर्दियों की सब्जी है और रेचक गुणों से युक्त है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति सर्दी जुकाम की स्थिति में मूली खा ले तो यह उसकी समस्या को कई गुना बढ़ा सकती है। नंबर 4, सस्ती और घटिया लिपस्टिक का इस्तेमाल करने से ओठों का रंग काला पड़ जाता है। नंबर 5, किडनी की सफाई करने के लिए खीरा खाना शुरू कर दें। नंबर 6, पत्थरचट्टा का एक पत्ता और 4 दाने मिश्री पीसकर 1 कप पानी के साथ खाली पेट पीने से पथरी की समस्या खत्म हो जाती है। नंबर 7, सेब खाने के लिए खाली पेट का समय बेहतरीन माना जाता है। नंबर 8, बुखार से आराम ना आता हो तो पुदीने का पानी पी लो, बुखार जल्द ही ठीक हो जाएगा। नंबर 9, किसी व्यक्ति का इम्यून सिस्टम कमजोर हो तो उसे अंकुरित मूंग खाना चाहिए। नंबर 10, सुबह शाम दोनों टाइम खाना खाने के 5 मिनट बाद 100 मिलीग्राम अजवाइन को चबा चबा कर खाएं। नंबर 11, बवासीर में पपीता खाने से कोलन को साफ करने में मदद मिलती है। नंबर 12, अगर अचानक पेट दर्द की दिक्कत हो तो गुनगुने पानी में काला नमक डालकर पीने से आराम मिलेगा। नंबर 13, आपको खाली पेट लीची खाने से बचना चाहिए। नंबर 14, फिटकरी को पानी में डालकर नहाने से जिस्म की बदबू खत्म हो जाती है। नंबर 15। चाय को सही तरीके से सिर्फ जापानी और चीनी लोग पीते हैं और हम भारतीय लोग चाय में दूध डालते हैं, जिससे हमें एसिडिटी, बदहजमी, हाई बीपी की समस्या होने लगती है। सही से चाय पीना है तो उसमें दूध ना डालें। नंबर 16। डायबिटीज़ के मरीजों को तेज पत्ते का सेवन करना चाहिए। नंबर 17। आंवले की गुठली को जलाकर भस्म करें और उसमें नारियल तेल मिलाकर गीली या सूखी किसी भी प्रकार की खुजली पर लगाने से लाभ होता है। नंबर 18। केला और अमरूद को एक साथ नहीं खाना चाहिए। नंबर 19। जिन लोगों को एलर्जी की समस्या है वह लस्सी का सेवन बिल्कुल भी ना करें। नंबर 20। जिस पैकेट वाले जूस को आप सेहतमंद समझकर पीते हैं तो आपको बता दूं कि उनमें सिर्फ चीनी और फ्लेवर मिलाया जाता है, उनमें फल तो होता ही नहीं है। ऐसी चीज़ें खरीदने से तो अच्छा है कि आप असली फल खाएं और स्वस्थ रहें। नंबर 21। अनार का सेवन करने से गंजेपन की समस्या दूर होती है। नंबर 22। लीवर की कमजोरी की दिक्कत हो तो साबूदाना की खीर बनाकर खाएं। नंबर 23। दूध में छुहारे डालकर पीने से बीपी लो की समस्या दूर होती है। नंबर 24। अगर आपके सिर में कभी भी सर दर्द हो तो उस सर दर्द को दूर करने के लिए स्प्राइट से अच्छी पूरी दुनिया में कोई भी ड्रिंक नहीं है। यह दवाई से भी तेज काम करती है। नंबर 25। पीले रंग का फल आपको बीमार होने से बचाता है। नंबर 26। अपने रोज की दिनचर्या में सौंफ का इस्तेमाल जरूर करें। दिन में कम से कम 2 बार सौंफ का सेवन करें। नंबर 27। प्याज के रस को आईब्रो पर लगाने से आईब्रो घनी और मोटी होती है। नंबर 28।
नाखूनों को आपस में रगड़ने से मस्तिष्क में रक्त का संचरण बढ़ता है, जिससे आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होती है, बाल मजबूत होते हैं और अगर आप नियमित रूप से ऐसा करते हैं तो आपके बाल जल्दी सफ़ेद भी नहीं होंगे। नंबर 29, गर्भवती महिलाओं को चाय ज़्यादा नहीं पीनी चाहिए। नंबर 30, जिस बासी रोटी को लोग सुबह फेंक देते हैं, अगर उसे ठंडा दूध के साथ सुबह के टाइम खाली पेट खाया जाए तो वो अमृत की तरह काम करेगा और बढ़े हुए शुगर लेवल को भी घटाएगा। नंबर 31, अखरोट का सेवन करने से नींद अच्छी आती है और दिमाग भी शांत रहता है। नंबर 32, भैंस का कच्चा दूध पीने से आपको कभी भी कमर दर्द की शिकायत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारी यह वीडियो समान जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो आप सबसे पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर यह नियम अपनाएं। फ्रेंड्स, हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन के।